मुबारकबाद देना चाहूंगी दिल्ली वासियों को, बहुत बहुत मुबारक आप लोगों को कि आपको एक ऐसी मुख्यमंत्री मिली है। सिर्फ एक मंत्रालय का शपथ ली थी तो कही थी कि वो Atishi Marlena है, लेकिन कल अपने शपथ समारोह में सिर्फ उन्होंने आतिशी कहा है, मरलीना का नहीं, अपना टाइटल नहीं इस्तेमाल किया है।
मतलब क्या लगता है कि फिर से arvind kejriwal जो है मुख्यमंत्री बन पाएंगे दिल्ली?
नहीं नहीं, अभी तो अफजल गुरु की मेंबर है भाई, क्या बात कर रहे हैं आप? हल्के में ले रहे हैं क्या आप?
अगला अगला
हल्के में ले रहे हैं क्या आतिशी को? अरे भाई, अफजल गुरु का अधूरा सपना पूरा करेगी आतिशी। क्या भरोसा है कि आतिशी अब उस, उस तख्त पर बैठने के लिए arvind kejriwal को साइड लगाने की साजिश नहीं करेगी? अरे मुख्यमंत्री का चेयर किसको नहीं पसंद आता है? arvind kejriwal ने जानबूझ करके Atishi marlena को इसलिए मुख्यमंत्री बनाया है ताकि अमानतुल्लाह का अधूरा काम पूरा होगा और आतिशी अफजल गुरु के फरमान को, अफजल गुरु के अधूरे कार्य को पूरा करेगी।
अभी हमारे साथ सुप्रीम कोर्ट की अधिवक्ता और bjp की सबसे तेज तरार प्रवक्ता नाजिया खान जी है। वही नाजिया खान जो pm modi के लिए पाकिस्तान से लड़ जाती है, हर मुद्दा पर जो है अपनी बेबाकी से राय देती है। बाकी हमारे साथ जुड़ी है, इनसे बहुत सारे मुद्दे पर बात करेंगे। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
वंदे मातरम, भारत माता की जय, जय जगन्नाथ।
आज सबसे पहले शुरुआत करेंगे, अब देश की राजधानी दिल्ली में आई है और दिल्ली में जो है नई नवेली मुख्यमंत्री महिला बनी है, मतलब कैसा महसूस कर रही है अब दिल्ली में आने के बाद?
ऐसा लग रहा है कि अब दस दिनों के अंदर अफजल गुरु की मानसिकता और अफजल गुरु के अधूरे कार्य और अफजल गुरु के लिखे हुए फरमानों को अब दिल्ली में पूरा किया जाएगा। जैसे धीरे-धीरे पश्चिम बंगाल इस्लामिक देश ब-, इस्लामिक राज बनता चला जा रहा है, वैसे ही अब दिल्ली भी। मुबारकबाद देना चाहूंगी दिल्ली वासियों को, बहुत बहुत मुबारक आप लोगों को कि आपको एक ऐसी मुख्यमंत्री मिली है जो आम आदमी पार्टी से जब सिर्फ एक मंत्रालय का शपथ ली थी तो कही थी कि वो Atishi Marlena है, लेकिन कल अपने शपथ समारोह में सिर्फ उन्होंने आतिशी कहा है, मरलीना का नहीं, अपना टाइटल नहीं इस्तेमाल किया है।
मतलब सिर्फ आतिशी को ही हाईलाइट कर रही है वो,
सिर्फ आतिशी को हाईलाइट कर रही हैं लोगों को बेवकूफ बनाने के लिए। अब इसकी गहराई को समझिए कि एक ऐसे परिवार और एक ऐसे कोख से निकली हुई औरत, जिस, जिस कोख में वो थी, वो, वो महिला अफजल गुरु की फांसी पर मातम करती थी, अफजल गुरु के जेल जाने पर रोती थी, चीखती थी, अफजल गुरु को बाइज्जत बरी कराने के लिए इस देश की राष्ट्रपति के पास जाती थी, सर्वोच्च न्यायपालिका के पास जाती थी और कहती थी कि हाय मेरे अफजल गुरु को छोड़ दो। उसकी बेटी, उसकी बेटी दिल्ली की मुख्यमंत्री बनी है। ये कितनी बड़ी साजिश arvind kejriwal ने खेला है।
मतलब आपको लगता है कि सब साजिश है। लेकिन इससे पहले जब arvind kejriwal पर बहुत सारा भ्रष्टाचार का आरोप लगा था, पहले जब इस्तीफा का मांग किया जा रहा था तो इस्तीफा नहीं दिए, लेकिन जेल से आने के बाद अचानक से इस्तीफा, मतलब आपको लगता है कि ये साजिश है?
एकदम जोर जबरदस्त वाली साजिश है। सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि अन्ना हजारे जी के छाती पर दाल मूंग करके arvind kejriwal ने अन्ना हजारे जी को बेवकूफ बना करके और अपने बच्चों की सौगंध खा करके हर वो काम किया जो उसने कहा था कि वो नहीं करेगा। भ्रष्टाचार में आ, की के खिलाफ आवाज उठाने वाला arvind kejriwal top to bottom भ्रष्टाचारी निकला। अपने बच्चे की सौगंध खाता था कि कभी वीवीआईपी कल्चर नहीं लेगा, ऑटो पे बैठेगा, कभी भी कुछ, कभी सिक्योरिटी नहीं लेगा, कभी शराब घोटाला, कभी शीश महल घोटाला, कभी दवा घोटाला। और जनता को क्या बोलता था, दवा और दारू दोनों का इंतजाम कर दिए हैं। दवा का इंतजाम तो दिल्ली में नहीं हुआ पर दारू का हो गया। अब arvind kejriwal ने जानबूझ करके atishi marlena को इसलिए मुख्यमंत्री बनाया है ताकि अमानतुल्लाह जो घुसपैठियों को घुसाता था और घुसपैठियों को असलाह बारूद के साथ साथ पैसे के साथ साथ एयर कूलर भी देता था, अमानतुल्लाह का अधूरा काम पूरा होगा और आतिशी अफजल गुरु के फरमान को, अफजल गुरु के अधूरे कार्य को पूरा करेगी इस दिल्ली के, इस राजधानी दिल्ली में, और उन मुसलमानों को, उन मुसलमानों को जगाएगी जो बेचारे संविधान के डर से बैठे हुए हैं कि तालिबानी हरकत मोदी के राज में नहीं कर सकते हैं। अब वोट नहीं होगा दिल्ली में, अब लूट होगा, लुंगी के अंदर से बम निकलेगा, पजामे का नाड़ा खुलेगा, रेप होगा और बहुत कुछ ऐसा होगा।
मतलब अब दिल्ली में जो है ये चीजें देखने को मिलेगा जो पश्चिम बंगाल में देखने को मिला।
एकदम एक आतंकी की फॉलोअर, अफजल गुरु जैसे टेररिस्ट की फॉलोअर भाई इस राजधानी दिल्ली की मुख्यमंत्री बन गई है, तो और क्या निकलेगा।
अच्छा, आज arvind kejriwal जो है वो जंतर मंतर गए थे और वहां पर वो कह रहे थे कि एक षड्यंत्र के तहत मेरे नेताओं को फंसाया गया, जेल भेजा गया, जब तक जनता जो है मुझे ईमानदार के तौर पे साबित नहीं करेगी तब तक मैं कुर्सी पे नहीं बैठूंगा।
जरा चांदनी चौक मेरे साथ चलिए, मुसलमानों से ही पूछ लेते हैं कि arvind kejriwal पे भरोसा है? वो तो अपने बच्चों की सौगंध खा के कहा था कि वो कभी भी वीआईपी पूरा लग्जेरियस भी नहीं लेगा, लिया ना। वो तो कहा था टू बी एच के फ्लैट में ही रहेगा, शीश महल बनाया ना। वो कहा था कभी सिक्योरिटी नहीं लेगा, सबसे ज़्यादा सिक्योरिटी लिया ना। वो कहा था कि मैं आम आदमी की तरह रहूंगा, लेकिन 26 जनवरी जैसे आ, मौके पर भी कहा कि हमको वीआईपी तरीके से नहीं बुलाया गया। arvind kejriwal सर से पैर तक एक झूठा मक्कार इंसान है जो जनता के इमोशन के साथ और दिल्ली की जनता के विश्वास के साथ खेल करके उसने तख्त पर बैठने का एक षड्यंत्र रचा और उस षड्यंत्र में वो जीता भी, लेकिन अब वो हारता हुआ दिखाई दे रहा है। उसने आतिशी को मुख्यमंत्री बना करके, अफजल गुरु के मेंबर को मुख्यमंत्री दिल्ली का बना करके उसने बहुत गलत निर्णय लिया है। और मैं एक बात और बता देती हूँ, जो arvind kejriwal कुमार विश्वास जी का नहीं हो पाया, तो कैसे मान ले कि आतिशी arvind kejriwal की हो जाएगी? और आतिशी, आतिशी के साथ तो एक और डर है कि वो अफजल गुरु की मेंबर है और मुसलमान और आतंकी धोखा देने में बहुत माहिर है।
तो आपको लगता है कि साथ में मतलब नहीं रह पाएगी वो Kejriwal के साथ में?
लिख लीजिए मेरी इस बात को और इसको सेव करके रखिएगा। जब ऐसा होगा ना तो इसको ब्रेकिंग न्यूज में चलवा दीजिएगा। जो arvind kejriwal विश-, अ, कुमार विश्वास जी के लिए इतना साजिश कर सकता है, बंगाल से पुलिस भिजवा सकता है, राजस्थान से पुलिस भिजवा सकता है, जेल की सलाखों में डालने के लिए कुमार विश्वास जी के पी-, अ, पीछे इतने लोगों को लगा सकता है, क्या भरोसा है कि आतिशी अब उस, उस तख्त पर बैठने के लिए arvind kejriwal को साइड लगाने की साजिश नहीं करेगी? अरे मुख्यमंत्री का चेयर किसको नहीं पसंद आता है? जब अन्ना हजारे के कलेजे पर दाल मूंग करके, अन्ना हजारे को बेवकूफ बना करके, अन्ना हजारे के विश्वास और एहसास को बेच करके arvind kejriwal जब तख्त पर बैठ सकता है, मुख्यमंत्री की लालसा रख सकता है, तो आतिशी क्यों नहीं?
लेकिन अज-, arvind kejriwal तो कह रहे हैं कि मैंने दिल्ली के जनता के लिए बहुत कुछ किया है, फ्री में बिजली, स्कूल का फीस जो है वो फ्री कर दिया, इसके अलावा बस में टिकट महिलाओं के लिए फ्री है, खासकर महिलाओं के लिए इतना, ये सब झूठ मूठ आरोप लगा के bjp के द्वारा जो है मुझे फंसाया गया है।
अब आप मुझे ये बताइए कि सर्वोच्च न्यायपालिका क्या लिखा है ऑर्डर में arvind kejriwal को छोड़ते वक्त, बेल देते वक्त? सर्वोच्च न्यायपालिका ने ऑर्डर में लिखा कि वो, अ, मुख्यमंत्री के कार्यालय में नहीं जा सकते हैं, वो मुख्यमंत्री के कार्यालय का कोई भी काम नहीं कर सकते हैं, किसी भी फाइल को नहीं छू सकते हैं, ठीक है। तो सर्वोच्च न्यायपालिका ने उनको बाइज्जत बरी नहीं किया है, सर्वोच्च न्यायपालिका ने उनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन खत्म नहीं किया है, या सीबीआई और ईडी ने उनके जितने भी, अ, चोर उचक्के जो नेता मंत्री हैं जो जेल गए हुए हैं और अभी भी जेल में हैं और कुछ जेल से बाहर आए हैं, वो, वो अभी भी निर्दोष नहीं पाए गए हैं, अभी भी कंटिन्यूअसली उनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। और वैसे भी चोर कभी नहीं मानता है कि वो चोरी किया है।
तो मतलब लग रहा है कि ये सब दिखावे के लिए arvind kejriwal जो है जनता को फिर से,
जनता को बेवकूफ बनाने के लिए वो अपना साजिश खेल रहा है, आज से नहीं खेल रहा है, एक जमाने से खेल रहा है। एक नंबर का जुट्टा आदमी है arvind kejriwal, एक नंबर का।
क्या लगता है कि फिर से arvind kejriwal जो है मुख्यमंत्री बन पाएँगे दिल्ली का?
नहीं नहीं, अभी तो अफजल गुरु की मेंबर है भाई, क्या बात कर रहे हैं आप? हल्के में ले रहे हैं क्या आप?
अगला, अगला चुनाव।
हल्के में ले रहे हैं क्या आतिशी को? अरे भाई, अफजल गुरु का अधूरा सपना पूरा करेगी आतिशी इस, इस दिल्ली राजधानी में। देख लीजिए, लिख लीजिए मेरी बात को।